अज़ टॉपिक आएट़ टॉपिक है आनीमल्स फ़ष्ट है क्लासिफिकेशन अकोड़िंग टू है बिटाट ए देविच आपाँपाई आनीमल्स दी क्लासिफिकेशन करांग़ अन्छा दीह हायश्ट्वेश्ट है ताक्यों एजिली लंबा डिस्टेंस ट्रैवल कर सकन जिद्धा के टाइगर हो गया हॉर्स बियर कैमल एक्सेक्टरा नेक्स्ट आगे अक्वाटिक अनिमल्स एक्वाटिक अनिमल्स ओव अनिमल्स ने जड़े पानी चुरें देने लिव इन वाटर ब्रीध थू गिल्स क्यों अपने गिल्स दे गल्फड आंदे हल्प देनल ब्रीध कर देनेंगे यूज डिजॉल्ड ऑक्सीजन इन वाटर त्यों हो अक्सीजन के थो लेंदेने जड़ी के पानी ने विच्छ डिजॉल्व होई हुंदी है जिद्धा के फिश होगी टर्टल होगे क्राब शार्क डख सी टर्टल एट सेक्टरा पर अब जिनने वी पाणी आले जानवर ने सब मैमल्स लाइक वेल, डॉल्फिन, सील कम्स तू दा वाटर सर्फेस तू ब्रीध अस दे ब्रीध थू लंग्स के अने कुछ के मैमल्स आदा देने जिद्धा वेल होगी डॉल्फिन होगी ते सील देने लिव बोथ ओन लैंड प्लस वाटर ब्रीध थू गिल्स एंड लंग्स क्योंकि पानी चवी रहन देने ते मिटी रहन देने ता ओनाच ही होगा क्यों गिल्स दे थू भी ब्रीध करनगे ते लंग्स दे थू वी एक्जांपल फ्रॉग, टोड, सैलमेंडर, क्रोकोड अच्वाइल, एक्सेक्टरा, फर्स स्टेज इन वाटर गिल्स एडल्स लिव मेल्दी ऑन लैंड लंग्स जो फर्स्ट स्टेज होंदी ए ना जो किस छोंदी है पानी चुन देना जो एडल्ट स्टेज आगी एना दी ओ मोस्ली लैंड ते हुन दियागी ते ओधो इनना दे दट लंग्स ब्रैंट होंदे ने फ्रॉग ब्रीध थ्रू successful लैंट इन वाटर जो फ्रॉग पाणी देवी चाब्दी जो मोईस्ट स्ट्रून होएगी गिल्ली स्किन होएगी नेक्स्ट आगे जो एक्वयटिक वाले ने जो फिश ने उनना कुल फिन्स होणगे जो टर्ट अनिमल्स होंगे उना थी बॉडिया जो स्ट्रीम लाइन होंदी है स्मूध होंदी है कि ग्लॉसी होंदी है तांगे पाणी दे बहा आवोना नू रोक ना सके उनना ते प्रैशर ना पा सके तो इजली वाटर दे विचे ट्रेवल करते रहें नेक्स्ट आगे आर्बोरियल एनिमल्स किड़े हुंदे ने जड़े ज्यादा टाइम ट्रीज दुप पर रहन दे ने most of the time live on trees lungs to breathe इनना को ब्रीध करन लिकी हुंदेने lungs present हुंदेने जिदांगे monkey होगे, squirrel होगे, koala होगे ठीक है ये सारे arboreal animals दिया examples ने strong and muscular limbs to climb up trees and hold on trees जो arboreal animals हुंदेने ओनना दे को strong muscular limbs हुंदेने तांके ओहो द्रखता नू फार सकन ठीक है तो उनना ते चार सकन aerial animals aerial animals केड़े होगे जिड़े हवाच रहनेंगे ठीक है fly and spend most of the time in air जिड़े के उड़नगे ते अवदा जादा समा किथे बतीत करनगे हवादे विच जिदांके birds होगे, insects होगे, bats होगे ये सारे कीने aerial animals ने इनना दी भी streamlined body हों दिया है इनना दी बोन्स ने वो hollow हों दियाने, खाली हों दियाने wings हों दियाने, tailbone to change direction while flying जो tailbone हों दिया इनना दी ओहों flying दे विचे help कर दिया जदो इनना ने direction change करनी हों दिया नेक्स्ट आगे important things dragonfly is the fastest flying insect on earth जो dragonfly हो सब तो taze flying insect है गा आर्थ दे उपर next है bats are the only mammals that have wings to fly जो bats हों दे ने जिनना नों आपन ठीक है ओहो इक एहो जे mammals ने जिनना को wings हों दे ने उड़न दे ले the wings of bat are made of skin ते जड़े wings नों किस तो बने हों दे ने skin दे बने हों दे ने swan is an amphibian कर जो swan हो कि है amphibian है मतलब वो हो land दे water दोना चरहा सकती है तो ओधे की होंदे ने webbed feet होंदे ने तांकि हो swim कर सके next है जो peacock होंदे ने एक omnivore है मतलब कि हो plants भी खालान दे ते animals भी next है elephant has flat rounded feet to balance his body जो animal है ओधे पैर ने जो की होंदे ने नीचो चपते होंदे ने ते नाली की होंदे ने राउंड शेप दे होंदे ने तांकि हो अब दी बॉड़ी नो बैलेंस कर सके next one is hooves helps animals horses, zebra, giraffe, donkey to travel long distances केंदे जो खूर होंदे ने के जानवरां दे होर्स दे विच जेब्रा हो गया जिराफ हो गया डॉंकी हो गया एक किस छहल्प कर दे ने ओनना नू लंबा distance travel करन दे विच हल्प करते ने hoves की है made of same material like our nails जेडे material दे अपने 9 बने होंदे ने ओही material दे ही बने होंदे होंदे ने hoves camels can run for short burst up to miles per hour कैंदे जो camels नेगे ओहो बहती effort नाल के लो बहती energy नाल miles तक पाज सक दे नेगे इक कंटे दे विच Reproduction is the process of producing one's own kind Reproduction की एक process सा जीदेनल आपने तरांदे ही जीव कैलो यो offsprings कैलो पैदा करते है Birds, fish, frogs, insects reproduce by laying eggs जो birds ने, fishes ने, frogs ने, insects ने एक इतना reproduce कर देने है एग ले कर देने के अंडे दिन्देने नेक्स्ट है, dog, rabbit, horse, goat, humans are mammals give birth to young ones जो dog हो गया, rabbit हो गया, horse हो गया, humans हो गया, सारे के इने mammals ने तेहे young ones ने बर्थ दिन्देने The spiny ant eater and duck platypus are mammals that lay egg कैब जो spiny ant eater है ते duck platypus है mammals ने पर हो egg दिन्देने, मतलब अंडे ले करतेने The life cycle of a frog has five stages जो frog है उदे life cycle किन्या stages आंदिया ने पांज स्टेजज़ आंदिया ने गिया The life cycle of a butterfly, moth, mosquito, silkworm and beetle have four stages life cycle butterfly होगी, moth होगी, mosquito, silkworm, beetles होगी है इन अच किन्नी होगी है, life cycle ने स्टेज़ चार हों दिया ने frog दे बिच पांच हों दिया Next आगया, among animals, mammals give more parental care than others क्यांदे सारे animals दे विच्चो जो mammals हों देनों आप दे बच्चेया नों बच्चेया नी वाद प्रॉपर केर कर देनेंगे Life cycle of a frog, frog दे विच फर्स्ट स्टेज़ कि हों दिया है Spawn, then embryo बन दे, फिर टेड़पोल, then young frog, then adult frog एक ही हो गया, five stages हो गया Butterfly दे विच की हों दे, egg होएगा, egg तो larva बनूगा larva तो pupa, pupa तो फिर butterfly emerge हो नी स्टार्ट होगी, निकल नी स्टार्ट होगी, ठीक है फिर last की आजेगी, butterfly Next आगया, cockroach इस cockroach दे, विच भी की होएगा, egg लेइंग होएगी, ठीक है फिर young cockroach, जिन्हों आप निम्फ भी कहा दिनने है, then adult cockroach Insects like grasshopper and cockroach have three stages in their life cycle क्यान दे, जो grasshopper हो गया या cockroach हो गया, उनना दा, life cycle किनना हों दे, तिन स्टेज़ दा हों दे The young ones of a cockroach and grasshopper is called nymph Dove makes its nest among the thorns of a cactus plant और mehundi hedge जो dove हों दियेगी, ओहो आप दे आलना हो किठ्थे बना दिये, कंडिया दे, cactus plants दे, thorns दे, विच कार या फिर जड़ा mehundi hedge हों दे, विच बना दिये, मतलब आप दे अंडे किठ्थे दिन देगा, stones दे विच कार, road दे, side दे कोयल लेज इट्स egg in crow's nest, जो कोयल आप दे अंडे किठ्थे दिन दिये, crow दे nest दे विच दिन दियेगी, every beehive has one queen bee that lay eggs, क्यां दे हरी के जड़ा beehive हों दे, ठीक है, मक्हिया दा छत्ता हों दे, और ना जो हरी किठी काब दी queen हों दिये, जड़ी के अंडे दिन दिये, crow makes its nest high आप ओना tree, क्यां जो क्रोवा आप दा आलन है, हो बगात उच्चा बना दे द्रख्त दे उपर, large आप 9 inches हाए, ते height की नहीं हों दी 9 inch, ते diameter टोटल की नहीं हों दे 2 feet का diameter हों दे, incubation is the process in which a bird sit on eggs to keep them warm and develop into chicks, क्यां दे, incubation ओ प्रोसेस है, जीरे जड़ा पंची है, वो आप द बच्चे ने हो, निकल सकन, डिवेल्प हो सकन, the young one of an insect that looks like worm is called larva, क्यां दे जो बच्चे क्यालो, या young one सुन दे ने, insect दे, जदो हो worm दी तरह दिख दे नेगे, ता उन्हों आप की कैनने है, larva कैनने आगे, ते जदो आप दे parents नो resemble करन लग जान दे नेगे, तो उन्हों आप sleep around 4 hours, cow HD 4 गंटे सौन दी है, python 18 गंटे, cat 12 गंटे, जिराफ दे होरसेज 2 गंटे नेक्स्ट आगया, lizards go into a long deep sleep for almost a season, जो lizards हों दियाने, छिपकलिया हों दियाने, लंबे समय ली, बहुत deep sleep दे विच चलियाने, जन्दियाने, अल्मोस्ट एक सीजन दे ली, जि मैं देख लो कि आपन सर्दिया है, चे लिजर्स देखनों नहीं मिल दिया, ओचीज नेक्स्ट है, some animals cannot bear cold winters, they burrow deep within soil for warmth and go to sleep for months together, कहां दे कुछ की आनिमल्स की नहीं होना, तो ठंड बरदास्त नहीं हों दे, इसलिए की कर देनेंगे, मिट्टी दे विच गड़े खोद लान देने, कहलो या बरोज ठीक है, बना आ लान देने, तांके उनना नू गर्माहत मिले नेक्स्ट आगया, sleepiest animal है, जो के दिन दे विच बाइकंटे सौन दे है, जो sloth है, वो बीकंटे सौन दे है, जो स्क्वेरल हो, चौदा गंटे सौन दे है, पर डे, नेक्स्ट आगया, seven creatures are there who able to stay up all night, nearly every night, कहने, साथ तैदाने creatures ने, जेडे के, रात नू जाग दे रहन देने, हर एक रात अल्मूस्ट कहा सकते हैंगे, जिदा जिराफ, डॉल्फिन्स, एलिफैंट्स, आगया, ओहो विंटर दे विच, डीप स्लीप दे चला जान दे, टू तू तू त्री मॉंस्ट दे लिए, फिर आगया, senses and other features, tiger can see six times better at night than other animals, कहने जो टाइगर हो, रात नू छे गुना, जादा वध्या तरी के नल देख सकते हैंगे, बाक्की अनिमल्स दे, मुकाबले, उस तेहिलन दी अवास, ते कोई अनिमल दे, मूव करन दी अवास दा पता लग जान दे, को difference समझ जान दे, उस तिलाव जो tiger दे whiskers होंदेने, मतलब मुच्छां के लोगी, ओधे बाल होंदेने, ठीक हो वी बहुत sensitive होंदेने, तो किसे भी तरह दी movement निया वाइबरेशन नू पकी करने विसकर्स, some birds can see four times as far as we can see, these birds are, कैंदे कुछ कैनिमल नेंगे, ओहो की कर सकते ने, चार गुना दूर देख सकते नेंगे, ठीक है, अपनी कमपैरेजन, जिद्दा के, काईट्स होगे, इगल होगे, वल्चर्स होगे, गिर्जां होगियां, ठीक है, इल्लां होगिय यह सारी है, the things which we can see from two meter distance, these birds can see from eight meter distance, and eagle can see its small prey from high in the sky, कैंदे एच की है, के जड़ी चीज आपा नू दो मीटर तो दिख दी है, वो यह वाले पंची ने हो, आठ मीटर डिस्टेंस तो मी देख लान देने, स्नेक्स की हुंदेने, डेफ हुंदेने, ते ओनना नू सिर्फ ग्राउंड ते जो वाइब्रेशन हुंदे यह ने, ओदे थ्रू और फील करते नेगे, मतलब आपा क्या देने के लिड़ा साप बीन बजानते आंदो, बीन बजानते नहीं आंदा, ओ जो वाइब्रेशन पै आनिमल्स ओने कलर नहीं देख सकते, ते जड़े रात नू जगण वाले अनिमल्स ने, उनना नू सिर्फ ब्लैक ते वाइब्रेशन देख दी आने गिया, बाकी गलर्स चनि, अब पूलिस डॉग गान पूलिस डॉग बंदो, पूलिस डॉग और थे जो पूलिस डॉग वा केंद जो डौगयों हो मतलब बहुत थोड़ी तो थोड़ी साउंड नू भी सेंस कर लेंदेगा ताहीं किया है कि जड़े डौगयों नू किस्ची यूज किता जान दै क्रिमिनल्स नू फड़न दे विच ते जो भी चोड़िया लिया चीजा ने उनना नू लगबन दे विच अ बर्ड विच्छ एज आईज इन फ्रण्ट ओफ इस हैड ते जो पीजन होगे अखान ओधे दोनों साइड से उन दिया ने आसे पास से उन दिया ने जो बहुत छोटे हों दिया ने A mosquito can find a human being by smelling his body odor and by the heat from our body जो मच्छर हैगा उब हो एक human being नो ओधी smell नतों ठीक है ते नाली जड़ी हो अपनी body देवी जो heat निकल दिया है उधे थ्रूँ पच्छान सकद है We can recognize dogs, cats, buffalo, cow, etc. by their smell without seeing them जो आपा इंसान है ठीक है, हो की कर सकद है Dogs नो, cats नो, buffalo, cows नो, उनना दी smell नो पच्छान सकद है बिना उनना नो देखे आपानों पता लाग जान्द है के केडी चीज है की के dog है, cat है, buffalo है, जो भी है There is a link between the size of animal ears and its hearing है देच किया है के अदे जो size of animal ear है के जान्वरान दे कन्नादा साइस तो ना दी सूनन कपैस्टी लिंक कर दी है जिनने वड़े का नहून गे ओनी जादा hearing है जड़ी सूनन शक्तियों बैटर होगी smaller ones दे comparison देविच When we put hands behind our ears, the sound sharpens या sharper H की है कि जो दो आपणे हाथ है जेड़े ठीक है अपने कन्नादे पिछे रख देया behind our ears, तो जड़ी sound हो जान्दी है, तिखी के अलो शाप हो जान्दी है If we put our hands over ears, जो आपणे हाथ कन्नादे उपर राख देया जो भी बोलांगे, आपनो सुनूँगा अपनी voice दे विच, आपनी voice सुन सकते कन्नादे उपर हाथ राख दे Elefants दे जो काट हो देनेगे ठीक हो फैन दी तरह भी काम कर देनेगे, ओनानो फ्लैप कर दा रहनदा तांकि आप दे आपनो कूल कर सके ठंडा रख सके जो इगल हैगी हो, ग्राउंड ते पर ही रोटी नू देख सकती है किन्ने डिस्टेंस तो वान एंडा हाफ किलोमेटर तो टू डिस्टेंस, मतलब देड़ तो धो किलोमेटर दे दाइरेच जड़ी इगल हो देख सकती हैगी If we have eyes in place of our ears, we could see on our left and right side without moving our neck We can see a wider area with both eyes as compared to with one eyes एक काई नाल आपनू काट्टे एरिया दिखूगा अगर दोनू eyes नाल देखांगे तो आपनू जादा एरिया दिखेगा While moving ant leaves a smell on the ground जो कीडिया हुन दिया ने जदो चल दिया नो एक smell चाड़ दिया ने अवदे पिछे तो देनल किया कि जड़िया बाकी दा ग्रुप हुन दो smell नो follow करदा करदा और ना दे पिछे-पिछे आ जान देगा अगर उनना दा रस्ता ब्लॉक भी हो जान देगा ताम भी वो smell दे थ्रूँ की कर लन देने वो रस्ते नो follow कर लन देनेगे इस तो लावा कियागा कि जड़ी आंट्स ने घिया ठीक होना चे सेंसे जैनिया स्ट्वांग हुन दिया ने वह आप दे ग्रुप नूँ दी स्मेल नूँ पछान दिया ने जो किसी होर ग्रुप पच जाके नहीं रल दिया फिफ्टीन टुट्वेंटी मिनिट्स टु कम इवह पुट्टा स्वीट वान फ्लोर केंदे जा आपको कुछी मिठा फ्लोर ते रख भी दमांगे ताम योई कीडिया नूँ आनू पंद्रा तो वी मिंट लगनगे यह नी होगा भी आपका मिठा रख्या थे कीडिया नाल लागिया अनिमल्स एंडियर फूट हैपिट्स फस्ट वान आगे हर्वी वोर्स हर्वी वोर्स के डिये हुंदे ने जड़े प्लांट्स खान देने गे जिदा रैबिट हो गया हॉर्स काउ गोट जेबरा ग्रास ओपर शीप ठीक है यह सारे अनिमल्स की ने हर्वी वोर्स चाहिए ने गे पिद्ध बाइटिंग टीथ दंदी वड्डन ली जो नारे दंध हुंदे ने चोड़े हुंदे ने गे ग्राइंड कारना ले टीथ भी स्ट्रॉंदे ने गे तांके ओंड नो एजली कट सकन उनु चबा सकन हाड हूव्स अंडर देर फीट टु वाउक तो लेटर चोड़े हुव्स खूर हुंदे ने गे ओकी हुंदे ने हाड हुंदे ने गे तांके ओंड हूवी कर शक ऐनेगे तांके ओंड हूवी नेक्स्ट इस कार्निवोर्स के डे फिलेडे हुश-eaters जड़े मास कने ने जिद्धा लाइन टाईगर फॉक्स वॉल्फ स्नेक प्रॉग लिजड़ काई ए सारे होगी एनाच की हुंदेने शाप टेरींग यान कवड टीच हुंदेने तिखे हुंदेने दान देना दे जड़ जवाडे ने ऑ स्ट्रॉग हुंदेने पंजे ने ऑवी स्ट्रॉग हुंदे तांके ओ इसली आप दे शिकार नू मार सकंड ते पॉपाँष् senza कर दो टेता मस उतार सकांद स्नेख में लिजर टें फ्रोग स्वेवरला ने चो कार देना शिकरननों स सिध निगल जांदे ने क được लुद लुए डोय यह कोसे अनिमल में जान धोनीर थेन डेकरोडाब आनिमल्स दोनुं साजान जान यह बयर precaution एंगे थे ब्लाड ऑफ होस्ट ते होस्ट जी बॉड़ी विच्च याउपर रह रह रहे रहे ने वदे खून नू सक कर देने चूस्ते ने जित्दां के लीच होगी बैडबग लाइस मॉस्कितो जोगे ठीक है जता कुछ टेप वाम राउंड मुख वाम जार पैरसाइट सबीकिते ने कीने पैरासाइट सम्हेंस एट डद लिटंग्कयीव पुछक जानवर ने जड़े की कर देने, मरे होई जानवरा नुखान देने, उन्णों पकी कर देने, स्काव एंजर्स कर देने, शार्क होगी, जैकल होगी, वल्चर होगी, ठीक है, ए सारे, पुछक लिविंग जानवरा नुखान देने, उन्णों पकी कर देने, देकंपोजर्स कर देने, फंजाय ते बैक्टीरिया, नेक्स्ट है, स्क्वेरल's front teeth keeps on growing throughout its life, it has to keep growing on things to keep its teeth from becoming too long, जो स्क्वेरल होंदी है, ठीक है, काटो, ओधे जड़े अग्गे वाले teeth होंदेने, वो की होंदेने के throughout the life वदी वदी जानदेने, इसलिए उन्णों की करना पेंदा, गुनोईंग मतलब होंदी तुक दी रहन दी है, क्यालो या काट दी रहन दी है, ओणों लगातार करना पेंदा तांके जड़े, तीथ ने वो बहुत जादा लंबे ना हो जान, एलिफैंट्स ने, जो हर्वी वोर्ज नेगे, मतलब का खान देनेगे, ते ओओँ पाणी दे नेड़े तेड़ी रेंदेनेगे, तो एपरोक्स सोट और देड़ सो किलो खाना खान देने, ते पंजातों देड़ सो लीटर पाणी या ओँ एक दिन दे विछ पी जान है ओधा वेट 90 kg होएगा पर्थदे टाइम ते ते विदेन थ्री मन्स ओधा वेट किनना होजेगा राउंड 200 kg होजेगा दे कीप दियर स्किन कूल विद मट देनाल एगरेट स्पैरो दे फ्रेंट फ्रेंट उपर इंसेक्स उन्देने उननानु खा जान देगा तो जड़ा एगरेट ते बफैलो दे शिंबोईटिक र्लेशंशिप है स्पोर्च रहेजनु जोईthere which दुन्न वर्टिब्री और उन्देने वर्टिब्रेट स्पाद बेक्पर को देफ्र ऑ्टि जोगेंई वर्टिब्रेट स्नेल्ग बह्त नही ए स्नेल्स होगे, क्रैब्स, ओक्टोपस, स्टार्फिश, जैलीफिश, वॉर्म्स ये सारे अप्रोक्स 97% अफ अनिमल स्पीसेज आर इनवर्टी ब्रेट्स कि अन्दे 90% जो अनिमल स्पीसेज नो कीने इन वर्टी ब्रेट्स नहीं मतलब उन्ना धी बैकपोन प्रेजन नहीं हैगी दे डिफरेंट पैटर्न अन्दे स्किन ओफ एनिमल्स हार दियो तो दो रिफ्लेक्टे लाइट जो एनिमल्स दे स्किन ओपर अलाग लगतर आदे पैटरंस बने हुंदे नो दा रिजन की हुंदे है रिफ्लेक्टेड लाइट हुंदी हैगी कुश्क ने जेड़े हो ब्राइटली कलर्ड हुंदे ने कुश्क नो आपका मतलब हार्ड टू सेखे देखन चवी पता नहीं लगता हैगा ओधा रिजन की हुंदे हैगा के उनना दी स्किन ओपर की हुंदे ने हेर्स प्रेजन हुंदे ने बार प्रेजन हुंदे ने अंफिबियंज ऐन्ट अन् रप ताइल्स हाँव 3-चेंबड हाट अंफिबयं दे रपटाइल्स दाँ 3 चंबड हार्ड हुंदे मिलब तिन खानने हुँँगे जो amphibians ने वो ब्रीद कार सकते ने गिल्स दे थरू, लंक्स दे थरू, स्किन दे थरू तो जो reptiles ने वो लंक्स दे थरू, ब्रीद करनगे and have invisible ears तो जड़े उन्हादे ears होनगे वो invisible होनगे के दिखनगे नी reptiles have scales on their body, जो reptiles होनदे ने होना दे बोड़ी दोपर scales बने होने in amphibians and fish etc. there is external fertilization amphibians होगे ते fishes होगे इनना दे विच जड़ी fertilization external होगी, मतलब बोडी तो बार होगी reptiles, birds, mammals दे विच ये fertilization हो internal होगी, मतलब बोडी दे अंदर होगी sloth look like beer, seems slow and lazy बन, जो sloth हो beer दी तरह लगूगी, slow होगी ते lazy, सुस्त होगी almost उस तारां कंटे दिन दे सौन दे विच ची spend कर दूगी, while hanging upside down on a tree मतलब tree ते उल्टे लटक के, they live about 40 years, ते जो sloth हो 40 साल जियों दी है thank you so much